बीते कुछ समय से कर्ज माफी को लेकर भी कॉंग्रेट बड़ी बड़ी बाते कर रही है लेकिन ये भी सिर्फ दोखा है जूट है करनाटक में कॉंग्रेट ने किसानों से कर्ज माफी का वादा किया था सिर्फ दस दिन की बात कही गई थी लेकिन आज छे महने बात सच्चा ही कुछ और है अभी दो तिन दिन पहले ही अख़बारों ने विस्तार से रिपोर्ट छापी है कि करनाटक में छे महने में एक हजार किसानों को भी कर्ज माफ नहीं हुआ है सोचिए एक हजार को भी नहीं सैंकडों किसानों के खिलाब अदालतों ने कारवाई शुरू कर दी है उनके खिलाब गिरबतारी का वारन डिकल रहा है कॉंग्रेश पूरी ताकत लगा रही है कि ये सच्चाई दब जाएं छिप जाएं देश के किसानों के सामने ना आएं लेकिन किसानों से की जा रही है दोखागड़ी उन्हें हमेशा हमेशा के लिए बरबाद कर देने वाली है कॉंग्रेश की साजीश को बीजेपी सरकार घर घर जाकर के पहुंचाएंगी साथियों याद करिए 2008 में भी कॉंग्रेश ने देश बर के किसानों को ऐसी ही करज माफी का बादा किया था तब देश के किसानों पर 6 लाग करोड रुपिय से जादा का कर्ज था लेकिन कॉंग्रेज सरकार ने कर्ज माफी की कितनी की 6 लाग करोड का कर्ज और किया कितना सिरफ साथ हजार करोड कहां छे लाग करोड और कहां साथ हजार करोड कितना बड़ा धोका इतना ही नहीं कर्ज माफी की आड़ में ऐसे 35 लाख लोग करीब करीब वो निकल आए जो कर्ज माफ कर दिया गया लेकिन वे कर्ज माफी के हकदार ही नहीं थे पिछले दरवाजे से रुपिय मार गए भाई और बहनों खेती किसानी से जुड़ा कोई भी सेक्टर हो कॉंग्रेस ने उसे मजबूत करने की और कभी भी ध्यान नहीं दिया